दोस्तों, आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी Fungal Infection की यूट्यूब पर, और हो सकता है मेरी भी वीडियो आपने देखी हो, पहले दो तीन वीडियो बना चुका हूं मैं। लेकिन आज मैं आपको Fungal Infection का इलाज का एक हंड्रेड परसेंट वाला तरीका बताने वाला हूं। हंड्रेड परसेंट वो नहीं बोल सकते आप इसको, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस बताना चाहूँगा जो कि मैंने आजमाया लोगों पे और उनको बहुत ज़्यादा आराम मिला। ये यूँ कह लीजिए कि उनका जड़ से ख़त्म हो गया ये रोग। सो, यहाँ पे बात की जाए नॉर्मली Fungal Infection की, तो इस पर वीडियो है मेरी, आप चाहो तो देख सकते हो। लेकिन फिर भी बताना चाहूँगा समरी एक मिनट का, जिसमें एक मिनट का समय लगेगा आपको। देखो भाई, Fungal Infection सर्दियों में और बरसात में पानी की वजह से हो जाता है, और जो टाइट कपड़े पहन रहते हैं इस वजह से होता है, और उसके अलावा गर्मियों में पसीने की वजह से होता है। और ये लोगों से मिलते जुलते हैं, गंदे कपड़े वगैरह पहने रहते हैं लोग, नहाते धोते नहीं हैं, सफाई मेंटेन नहीं करते जो लोग, उनको अधिकतर देखा जाता है मजदूर वर्ग के लोगों में। तो उनसे ये फैल गया सब लोगों में, ऐसा आप बोल सकते हो। सो, ठीक है भाई, ये रोग हो गया है तो ये टीनिया हो सकता है, ये कॉर्पोरेस हो सकता है, ये क्रूरिस हो सकता है, या एक्जिमा हो सकता है, कोई भी हो सकता है। सो, यहाँ पे कई लोगों ने क्या करा था गलती कि उनको थोड़ी सी दाद हुई तो उन्होंने आ, कुछ भी कुछ भी लगाना शुरू किया, लेकिन आज स्थिति ऐसी है कि भाई उनका ठीक नहीं हो रहा, दो दो साल तीन तीन साल से परेशान आदमी नहीं हो रहा है ठीक। सो, अब मैं आपको एक ट्रीटमेंट बताता हूँ दोस्तों, वो कोई ज़्यादा स्पेशल नहीं है बट वो बहुत ही जेन्युइन है और आप चाहो तो उसको आजमा सकते हो। इतना खर्चा किया है पैसा, थोड़ा और करके देख लो। क्या है कि गलती क्या करते हैं लोग, पहले ये समझो कि भाई किसी को छोटा सा दर्द हुआ, वो गया मेडिकल स्टोर पे, उसने क्रीम ले लिया कोई सा भी, उसके अंदर क्या था, स्टेरॉइड, जो कि नहीं लेना था। कोई भी अपने मन से स्टेरॉइड लगा लेता है। जो इन्फेक्शन इतना सा था, जो कि एक कोई भी एंटी फंगल क्रीम लगाता तो वो ठीक हो जाता, लेकिन स्टेरॉइड ने उसको दबा दिया अंदर, आदमी को क्या लगा और ठीक हो गया, लेकिन वो फिर से बाहर आ जाता है। तो पहली गलती तो ये दोस्तों कि आपको कभी भी स्टेरॉइडल क्रीम नहीं लगानी है। अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई इनिशियल लेवल पे आपका Fungal Infection है, अगर किसी व्यक्ति को ऑलरेडी हो ही चुका है तो उसने तो ऑलरेडी स्टेरॉइड लगा चुका है, तो वो तो अब लेना ही पड़ेगा स्टेरॉइड, तो वो बात अलग है। तो यहाँ पे आप जानते हैं ऑलरेडी भाई इट्राकोनाजोल चलता है, टर्बिनाफाइन चलता है वगैरह वगैरह, ये सब जोकोन मोकोन आपने सुना होगा, फ्लूकोनाजोल वगैरह, क्लोट्रिमाजोल। अब मैं अब थोड़ा प्रोसीजर है उसको आप थोड़ा समझिएगा, उसके हिसाब से चल के देखिएगा। देखो भाई, आपको क्या करना है, पहले नंबर ट्रीटमेंट की बात करते हैं। सिंपल सा ट्रीटमेंट है जो आप अभी तक ले रहे थे वही करना है। आपको 200 mg का इट्राकोनाजोल ले रहे थे, आपको उसको 100 mg लेना है। 100 mg के आप 60 कैप्सूल ले लीजिए, सुबह शाम आपको खाना है एक महीने तक। उसके अलावा आप टर्बिनाफाइन टेबलेट ले लीजिए 250 मिलीग्राम, जो कि आपको हर दिन रात में खाना है। तो लगभग 30 गोली ले लीजिए, मतलब तीन पत्ते आएंगे, सात सात गोली के हिसाब से आता है, तो तीन पत्ते आप टर्बिनाफाइन का ले सकते हैं, जो कि ढाई सौ मिलीग्राम हो। उसके अलावा आप लीवोसिट्रिजिन ले सकते हैं, क्योंकि भाई देखो इनिशियल लेवल पे तो बहुत ज़्यादा खुजली होगी आपको, तो बस प्रॉब्लम यही है। दूसरी गलती यही है दोस्तों कि लोग उसको बहुत ज़्यादा रब कर देते हैं और वो इन नाखून में इन्फेक्शन आ जाता है और दूसरी जगह पे पहुंच जाता है। तो वो गलती नहीं करना, इसलिए अपन को क्या एंटी एलर्जिक ड्रग ज़रूर लेना है, जो कि होती है क्या, लीवोसिट्रिजिन। तो लीवोसिट्रिजिन फाइव मिलीग्राम आप ले सकते हैं, या अपने पेशेंट को दे सकते हैं, सुबह शाम में ले सकते हैं। और रही बात यहाँ पे और क्या लेना है, तो आपको दोस्तों चाहो तो आप यहाँ पे कीटोकोनाजोल क्रीम लगा सकते हो अपने घाव के ऊपर, जो जहाँ पे एक्जिमा का इन्फेक्शन है वहाँ पे आप अपना जो कीटोकोनाजोल का क्रीम होता है वो आप अप्लाई कर सकते हो। और इसके अलावा कुछ नहीं करना। अब आप बात पूरी सुनना, जो भी मैंने आपको बताया कि भाई सुबह शाम आपको हंड्रेड हंड्रेड एम जी इट्राकोनाजोल लेना है, रात में आपको two fifty M G terbinafine लेना है और फाइव फाइव मिलीग्राम आपको लिवोसिट्रिजिन लेना है सुबह शाम। तो ये आपको कैसे लेना दोस्तों, नींबू पानी के साथ। आप एक गिलास पानी लें, उसमें एक नींबू पूरा निचोड़ लें और पानी के साथ लें ये सारी ड्रग्स। एक्चुअल में क्या है दोस्तों, तीसरी गलती मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि लोग अपना पेट ठीक नहीं रख रहे थे। पेट इन द सेंस उनका स्टमक ठीक नहीं है, स्टमक अपसेट हो रहा है। आपका पेट ठीक होगा, आपका इन्फेक्शन जड़ से ख़त्म हो जाएगा। सो, अपन कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं करना, सिर्फ नींबू पानी के साथ ही दवा लेना है। अब आई बात चौथी गलती पे। अब कई लोग क्या करते हैं भाई कि उन्होंने ऐसी मेंटेलिटी बना रखी है कि भाई आ, हम खट्टा नहीं खा रहे, ये नहीं कर रहे, वो नहीं कर रहे, लेकिन हम मज़े से हम अपनी दवाई खा रहे हैं और चल रहा है। तो जो नहीं करना, आप परहेज किसी चीज़ का मत रखो, मतलब परहेज रखो, तली भुनी चीज़ों का रखो, क्योंकि अपन पेट ख़राब नहीं करना है। तली भुनी चीज़ रखोगे तो आप एसिडिटी बढ़ जाएगा, पेट ख़राब हो जाएगा। सो उसके लिए भी आप चाहो तो पीपीआई ले सकते हो, रेप्राजोल, डोमपेरिडोन या पेंटाप्राजोल, कोई भी ले सकते हो, जो कि आपको सुबह नाश्ते से पहले लेना है एक डेली। सो एक चाहो तो ये टैबलेट भी ऐड कर सकते हो अगर आपका पेट ठीक नहीं रहता है तो। वही यहाँ पे रेबीप्राजोल डोमपेरिडोन की जो कैप्सूल आता है सस्टेन रिलीज, आप उसको ले सकते हो सुबह सुबह नाश्ते से पहले, ठीक है। और इससे क्या होगा, आपका दिन भर पेट ठीक रहेगा। और रही बात साबुन की, तो आप टेटनोसोल साबुन चाहो तो इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो ऐसा कोई नेसेसरी नहीं है, और मतलब चाहो तो कर सकते हो। सो सिर्फ आपको ये चार चीज़ करना है कि भाई आपको इट्राकोनाजोल, फ्लूका जो सॉरी इट्राकोनाजोल और जो टर्बिनाफाइन, लिवोसिट्रिजिन और कीटोकोनाजोल क्रीम, ये अप्लाई करना है। अब बात आती है कि भाई परहेज की।
जो सबसे बड़ी गलती कर रहे थे। अब इस चीज़ को समझ लो, अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, thank you so much. लेकिन अब काम की बात होगी, क्या है ये प्रोसीजर तो सभी कर लेंगे, लेकिन मेन चीज़ होती है दोस्तों कि ये होता क्या है कि ये ठीक तो हो जाएगा लेकिन वापस आ जाएगा। अपन को क्या करना है, जड़ से ख़त्म करना है कि ये वापस ना आए। इसके लिए आपको क्या करना होगा, समझना होगा कि ये वापस क्यों आ जाता है। देखो भाई, कहीं पे भी जब कोई दाद होता है, वो होती है फंगस की वजह से। तो मान लो किसी व्यक्ति के यहाँ पे हो गया, तो यहाँ पे उसने क्रीम लगाया, क्या टेबलेट खाई, वो ठीक हो गया। लेकिन क्या होता है, फंगस तो किल हो जाता है लेकिन उसके स्पोर्स रह जाते हैं स्किन के अंदर। स्पोर्स इन द सेंस वो अंडे बहुत बारीक होते हैं, आप देख भी नहीं सकते हो। सो वो क्या होता है कि पंद्रह दिन का टाइम लेते हैं एक्टिव होने में। सो आपको क्या लगता है कि भाई पंद्रह दिन का टाइम हो चुका है, अभी तक मुझे इन्फेक्शन नहीं हुआ तो मेरा इलाज सक्सेसफुल हो गया है। तो पंद्रह दिन बाद फिर से वो होने लगती है, तो आप फिर गोली खाते हो, फिर पंद्रह दिन बाद होने लगती है, तो ये चलता रहता है। तो अपन को क्या करना है कि भाई अपना जो ट्रीटमेंट है, जैसे ही आपको लगे भाई अब आप मेरा ठीक होने लगा है, बीस पच्चीस दिन बाद जब आपको लगे, तो आपको क्या करना है कि जो स्पोर्ट्स मैंने आपको बताए, जो कि नाखूनों से इधर उधर हो जाते हैं, आपने इधर खोजाया तो नाखून में स्पोर आ गए, इधर उधर पहुंच गए, तो स्पोर्ट्स क्या होता है पूरी बॉडी में फैलते जाते हैं। आपकी जितनी भी चीज़ें हैं, रुमाल, टॉवेल, तौलिया, कपड़े लत्ते, जो भी वटेवर, बिस्तर, इन सब में स्पोर्ट्स पहुंच जाते हैं। और उन चीज़ों को अगर कोई इस्तेमाल करता है फैमिली मेम्बर, तो उसको भी ये रोग हो सकता है। तो इस चीज़ का खास ख्याल रखें दोस्तों कि जैसे ही आपको लगे कि वह आपका ये ठीक हो रहा है, तो आपको क्या करना है, जितनी भी चीज़ें हैं आपकी सब वेस्ट कर दो, फेंक दो, मतलब कि आग लगा दो उसमें। अंडरवियर, चड्डी, बनियान, पैंट, शर्ट, जो भी आपके जो भी जो भी वेयर करने का सामान है, आपकी क्लॉथ्स जो भी हैं, सबको अलग कर दो। हज़ार दो हज़ार रुपये खर्चा आएगा, नया कपड़ा लाओ। इससे ज़्यादा का पैसा तो आप अपनी दवाई में लगा चुके हैं ऑलरेडी। तो एक बार पूरी नई किट ले लो, अंडरवियर्स जो भी वटेवर आप पहनते हैं वो एक बार ला के रख लो और उनको पहनना शुरू करो फिर धीरे धीरे। और जो भी पुरानी चीज़ें थी, चाहे वो इवन कोई माला हो, चाहे वो कोई कलावा हो, ब्रेसलेट हो, सब आप उसको वेस्ट कर दो, क्योंकि उसके स्पोर्ट्स दिखते नहीं हैं और उसकी स्पोर्ट्स चीज़ों में रह जाते हैं, जो कि बाद में ग्रोथ करके आपको फिर से परेशान करते हैं। सो ये है बहुत मेन चीज़। तो आपको पुराने कपड़े सारे वेस्ट करना है और नए कपड़े लेना है, और जैसे ही आपको ठीक होने लगे, और हो सके तो इस ट्रीटमेंट को आप तीन महीने करो, तीन महीने आप करोगे जड़ से ख़त्म हो जाएगा गारंटी के साथ। लेकिन ये वाला परहेज जरूर करना पड़ेगा जो मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई कपड़ों को आपको त्यागना पड़ेगा।
और उसके साथ ही एक छोटी मोटी टिप है दोस्तों, जो कि आप चाहो तो कर सकते हो। क्या होता है कि ये रोग जो है दोस्तों, फील्ड वर्कर्स जो होते हैं, सेल्समैन हैं जो मार्केट में काम कर रहे हैं, इधर उधर भाग भाग के, उनको ज़्यादा होता है क्योंकि वो लोगों से रात दिन हाथ मिला रहे हैं। मान लो भाई आपने अपना ठीक कर भी लिया इन्फेक्शन, तो आपको पता नहीं सामने वाला कैसा क्या है, उसको हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, उसको किस जगह हो रहा है आपको नहीं दिख रहा, लेकिन उसका हाथ में स्पोर्ट्स हैं कि नहीं आपको ये भी पता नहीं। तो आप क्या करते हैं कि उससे हाथ मिला लेते हैं, तो इसको स्पोर्ट्स आप फिर से अपने पास लेते हैं। तो कोशिश करो कुछ समय के लिए कम से कम हाथ किसी से मत मिलाओ। अगर हाथ मिला भी लिया तो तुरंत हाथ को धो, वॉश करो अच्छे से। तो ये एक टेक्निक दोस्तों, पैसा आपका तब भी लगेगा अब भी लगेगा, लेकिन एक सही डायरेक्शन ये है दोस्तों। आप चाहो तो इस डायरेक्शन में अपना पैसा लगा के देख सकते हो, अपना टाइम वेस्ट करके देख सकते हो, और मुझे यकीन है दोस्तों आपका ये रोग जड़ से ख़त्म हो जाएगा। मैंने कई लोगों का एक्सपीरियंस किया है, कई लोगों का ठीक भी किया है मैंने, और उनको आराम भी है। तो आप चाहो तो इसको इस्तेमाल कर सकते हो। एक लास्ट बात, डिस्क्लेमर, कोई भी दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, मतलब consult a doctor before any medication. होता क्या है कि जो भी मैं आपको एक ट्रीटमेंट बता रहा हूँ ये स्टैंडर्ड मेडिकेशन है भाई। हो सकता है कोई डॉक्टर ऐसा ना करता हो, दूसरा करता हो, ये मेरा प्रोसीजर है। सो, यहाँ पे आपको क्या है दोस्तों कि डॉक्टर आपका वेट देखता है, आपकी एज देखता है, आपका बीएमआर देखता है, आपके इन्फेक्शन की सीवियरिटी देखता है कितना ज़्यादा है, उसके अनुसार आपको एक डोज दिया जाता है। तो ये एक मैंने स्टैंडर्ड आपको ट्रीटमेंट बताया। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि भाई आप कोई भी मेडिकेशन लें तो आप अपने जो फैमिली डॉक्टर है उससे ज़रूर कंसल्ट कर लें एक बार, उसके बाद ही कोई अपने ऊपर दवा लें। सो जस्ट सो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक करें, और अगर आप नए हमारे चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और हाँ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। शेयर नहीं होती वीडियो, शेयर जरूर करें। सो, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।